इंडियन सिनेमा में आजकल फैशन चल रहा है मास सिनेमा का, लेकिन बाहर से देखने में जितना मजा आता है उतना ही मुश्किल है कैमरा के पीछे से इसको बनाना। और अगर इसमें काम करते करते मास सिनेमा बनाने को बोल दिया जाए तो सौ में से 99 लोग फिल्म छोड़कर घर चलते बनेंगे। लेकिन Ajay Devgn ने ये चैलेंज एक्सेप्ट किया है और वादा है मेरा, अगर आपने ढाई मिनट का bholaa का trailer देखा है तो दिल से सिर्फ एक आवाज निकलेगी, थैंक यू सर जी, क्योंकि इस फिल्म के बाद बॉलीवुड की इज्जत हमेशा हमेशा के लिए बढ़ने वाली है। Ajay Devgn के हमेशा से लोग फैन रहे हैं इनकी एक्टिंग स्किल्स के, लेकिन मेरे लिए हमेशा से एज डायरेक्टर ये फेवरेट वाली लिस्ट में काफी ऊपर आते हैं, जिसका सबसे बड़ा सबूत bholaa का नया नया ताजा ताजा trailer है, जिसने सिनेमा लवर्स के दिल में 30 मार्च के लिए इंतजार अभी से बढ़ा दिया है। kaithi जो ओरिजिनल फिल्म है वो तमिल सिनेमा में गेम चेंजर मानी जाती है, 25 करोड़ का बजट और 100 करोड़ से ज्यादा का कलेक्शन। इसीलिए जब लोगों को पता चला कि Ajay Devgn उस फिल्म का रीमेक करने वाले हैं और इस फिल्म का तो बजट ही 100 करोड़ के आसपास है, नहीं चलेगी, ये आवाज बहुत तेज सुनाई दी, पैसा बर्बाद हो गया, हर कोई बोल रहा था। बट 25 करोड़ और 100 करोड़ की फिल्म में क्या अंतर होता है उसको समझने के लिए पूरी फिल्म देखने की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ ये 2 मिनट का trailer ही काफी है। थोड़ा सा क्लियर साफ शब्दों में बता दूं आपको, ये सीन टू सीन रीमेक नहीं है, इसको बोलते हैं अडेप्टेशन, सब्जेक्ट उठा के एक नई फिल्म बनाना। कहानी में सिमिलैरिटी जरूर हो सकती है, लेकिन कहानी दिखाने का तरीका पूरी तरह अलग होगा। जिसने ओरिजिनल फिल्म देखी भी है उसको दोबारा फिल्म देखने में अलग एक्सपीरियंस मिलेगा। trailer की सबसे बड़ी ताकत आपने नोटिस की, इसका म्यूजिक जो एकदम डिफरेंट, यूनिक और काफी तोड़फोड़ टाइप का है, स्पेशली यंग एज ऑडियंस को काफी मजा आएगा। तो दूसरी तरफ फिल्म का जो लैंग्वेज है वो एकदम देसी टच वाला है, जिसके साथ फैमिली ऑडियंस बहुत इजीली कनेक्ट कर सकती है। आप समझे नहीं, आप नहीं समझे, Ajay Devgn का मास्टर स्ट्रोक है ये फिल्म को हर टाइप की ऑडियंस के लिए फेवरेबल बनाने का। kaithi एक जबरदस्त एक्शन थ्रिलर फिल्म है, लेकिन उसका ऑडियंस बेस लिमिटेड है, फैमिली ऑडियंस उसको देखने में ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होगी, ट्राई करके देख लो आप। लेकिन bholaa ने उस कमी को दूर कर दिया है फिल्म में बनारस वाला फ्लेवर डाल के, और डायलॉग सुनकर इजीली आपके मम्मी पापा भी थिएटर जाने को रेडी हो जाएंगे क्योंकि उनको समझ आएगा सब कुछ। भाई साहब, लेकिन ये एक्शन सीन्स कहाँ से सोचे हैं यार अजय साहब ने, लिटरली बॉलीवुड में ऐसी क्रिएटिविटी देखने को ही नहीं मिलती। शिव भगवान का इससे बढ़िया इस्तेमाल किसी फिल्म के लेवल को उठाने के लिए मैंने तो इससे पहले कभी नहीं देखा। फिल्म में ये डिवोशन और स्पिरिचुअल वाला एंगल कहानी के इंपैक्ट को कम से कम 100 गुना बढ़ा देगा। कहानी में रियल लाइफ इमोशंस आ जाएंगे शिव भगवान की वजह से। और ये फिल्म के कैरेक्टर्स को देखा आपने कितने रंगीन तरीके से प्रेजेंट किया है डायरेक्टर साहब ने। दीपक डोबरियाल मजेदार लग रहे हैं, इससे पहले उनका ये साइड हमने नोटिस भी नहीं किया। tabu मैम का पुलिस वाला लुक दृश्यम फैक्टर को हमेशा दिमाग में जिंदा कर देता है। और खुद Ajay Devgn का अवतार एकदम सिंपल लेकिन मासी टाइप का है, ये देसी बैड बॉय कैरेक्टर्स बहुत सूट करते हैं उनपे। और अभिषेक बच्चन तो अभी फिल्म में सरप्राइज ही हैं, उनका फेस रिवील थिएटर में होगा तो गर्मी बढ़ जाएगी। बट बॉस, इतना सब कुछ होने के बाद भी कुछ लोग ऐसे मिल गए हैं मुझे Comments Section में जो अभी भी फिल्म की टांग खींच रहे हैं जबरदस्ती। कुछ तो वही पुराना कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट का ताना मार रहे हैं, जबकि यहाँ पे मामला चोरी का है ही नहीं। दृश्यम 2 कैसे चल गई आप बताओ मुझे, क्योंकि उस फिल्म का हिंदी वर्जन पब्लिक को चाहिए था, एज सिंपल एज दैट। अगर आप शहजादा और सेल्फी जैसी फिल्मों का रीमेक करके मार्केट में उतारोगे तो कलेक्शन के नाम पे सिर्फ ठेंगा मिलेगा। कौन सी फिल्म रीमेक करनी है और कौन सी नहीं, इस सवाल के जवाब के लिए भी दिमाग चाहिए जो फिलहाल Ajay Devgn के पास भरा पड़ा है, स्मार्ट सिलेक्शन। दूसरी शिकायत लोगों को यह है कि trailer में एक्शन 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 के अलावा कुछ और डाला ही नहीं Ajay Devgn ने, इतना ज्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा ओवर हो गया।
अरे भैया, फिल्म का जॉनरा ही वही है, एक्शन थ्रिलर, तो इसमें आपको रोमांटिक सॉन्ग्स वगैरह थोड़ी देखने को मिलेंगे। हर चीज को क्रिंज बोलने से आप कूल साबित नहीं हो जाओगे, कहीं कहीं पे ओवर स्मार्टनेस आपको फूल भी बना सकती है। नहीं ये वाला नहीं, दूसरा वाला। मास सिनेमा है तो मास की एक्सपेक्टेशंस रखिए बॉस, वो Ajay Devgn ने डिलीवर किया है एकदम बेस्ट लेवल का। आपको एक्शन से दिक्कत क्यों है भाई? बॉस बजट देख रहे हो फिल्म का, इतने पैसे में इतना ज्यादा मिल रहा है, उसको अप्रिशिएट करना सीखिए। इंडियन सिनेमा में अगर bholaa जैसी और ज्यादा फिल्में बनती रहेंगी तो वादा है मेरा, हम लोग भी इंटरनेशनल मूवीज जैसे वीएफएक्स को मैच कर लेंगे, पक्का प्रॉमिस। देखो इतना सब कुछ बोलने के बाद भी आपके दिल को तसल्ली नहीं मिल रही और फिल्म का मजाक उड़ाने को आप मचल रहे हो, सिर्फ तीन शब्द, भाड़ में जाओ। बताओ फिर तीस मार्च को bholaa का टिकट आपकी तरफ से बुक होगा या फिर फिल्म से कुछ शिकायत आपके पास भी है? कुछ गलती ढूंढी क्या आपने भी? डरो मत, नीचे लिख सकते हो। वैसे क्या लगता है पठान के बाद Ajay Devgn की फिल्म बॉक्स ऑफिस पे बॉलीवुड का सूखा दूर कर पाएगी? कितने पैसे कमा सकती है bholaa? जो भी नंबर दिमाग में है फटाफट बताओ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.